dictionary की कॉन्सेप्ट को एंड करते हुए अभी तक हमने dictionary के क्रिएशन, dictionary की अपडेशन, dictionary के बिल्ट इन फंक्शंस देखे। तो dictionary के एंड पार्ट पे हम बात करेंगे dictionary के मैनिपुलेशंस की। जितने भी फंक्शंस हमने अब तक सीखे हैं या उन सब का यूज करके हम किस तरीके से dictionary को प्रोफेशनल वे में यूज कर सकते हैं, वो आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। सामने एक लेफ्ट हैंड साइड पर आपको एग्जांपल नजर आ रहा है। राइट साइड का मैं कंसोल क्लियर कर देता हूं। Create a dictionary odd of odd numbers between one and ten where the key is decimal number and the value as the corresponding number in words. तो आप यहां देख रहे हैं ये एक ऑड नाम की dictionary क्रिएट हुई है जिसके अंदर न्यूमेरिक में की है और जो स्ट्रिंग है वो उसकी वैल्यू है। यानी अगर कोई न्यूमेरिक में वन लिखा है तो वन उसका स्ट्रिंग है, ओ एन ई, ये उसकी वैल्यू है। सिंपल पहला जो फंक्शन है वो ये है कि इस dictionary को एज इट इज प्रिंट कराना। तो यहाँ पर ये प्रिंट ओडीडी ये फंक्शन लगा हुआ है। तो जब आप प्रिंट ओडीडी करेंगे और इसको रन कराएंगे, यहाँ पर ओडीडी का डिक्लेरेशन है। जब आप इसको सिंपल रन करेंगे तो पूरी की पूरी dictionary as it is print होगी। ओडीडी डॉट कीज करेंगे तो उसकी कीज, वैल्यूज, आइटम्स, लेन यानी कि लेंथ निकालेगा। और ये है इन ऑपरेटर जो Membership Operation है जो सर्च करेगा क्या ओडीडी नाम की dictionary में सेवन नाम का एलिमेंट है और टू नाम का एलिमेंट है। इस तरीके से आप ओडीडी dictionary के अंदर नाइन नाम की जो की है उसकी वैल्यू को प्रिंट कराएंगे। इसी तरीके से डेल और फिर ओडीडी का प्रिंटिंग। पूरा प्रोग्राम रन करते हैं तो आप यहां देखेंगे पूरी की पूरी dictionary प्रिंट हुई, उसके बाद कीज प्रिंट कराई गई, उसके बाद वैल्यूज प्रिंट कराई गई, जो हमने कीज, वैल्यूज और आइटम्स फंक्शन के थ्रू आइटम प्रिंट कराए गए। हमने पूछा लेंथ क्या है dictionary की, इसकी लेंथ कितनी है, तो लेंथ की फाइव है। प्रिंट सेवन इन ओडीडी, क्या सेवन इस dictionary में अवेलेबल है, तो ट्रू, और अगर कोई वैल्यू अवेलेबल नहीं है तो उसके लिए फॉल्स। और हमने कहा कि नाइन के अंदर जो वैल्यू है वो प्रिंट कराइए, तो एन आई एन ई वो स्ट्रिंग वैल्यू यहां से इसने प्रिंट करा दी है। और उसके बाद डेल स्टेटमेंट जो रिमूव करने का काम करती है। dictionary की मैनिपुलेशंस का एक छोटा सा प्रोग्राम है। ऐसा ही कुछ और एग्जाम्पल्स देखते हैं। यहाँ पर भी एक क्वेश्चन है, एक प्रोग्राम क्रिएट किया गया है dictionary के अंदर जो एम्प्लॉयज के सैलरी या ऐसी डिटेल स्टोर करता है।
नम नाम का एक वेरिएबल लिया और इंट के अंदर इनपुट कराई कि हम कितने एम्प्लॉयज़ का डेटा स्टोर करना चाहते हैं। काउंट फंक्शन एक काउंट एक वेरिएबल जो वन से शुरू किया, एम्प्लॉय इक्वल्स टू डिक्ट, एक एम्प्लॉय नाम की empty dictionary क्रिएट की गई। For count in range num, तो नम के अंदर हमें कितने एम्प्लॉय लेने थे वो आ गए। काउंट वन से शुरू हो गया, नेम हो गए और उनकी सैलरी हो गई। तो नेम एम्प्लॉय के अंदर जो हमने एक एम्प्लॉय नाम की dictionary बनाई थी, तो एम्प्लॉय के अंदर नेम एज अ की गया और सैलरी एज अ वैल्यू गई। तो यहाँ पर एक फंक्शन भी है और ये एक बताने की कोशिश भी की गई है कि dictionary के अंदर आप रन टाइम पे यूजर से इनपुट लेते हुए किस तरीके से आउटपुट जनरेट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पूछ रहा है enter the number of employees, हमने कहा मुझे तीन एम्प्लॉय का डेटा डालना है। उसने कहा नाम डालिए, पहले एम्प्लॉय मैंने रवि रखा, उसकी सैलरी मैंने बारह हजार पाँच सौ रुपये। दूसरे का नाम मैंने दीपक रखा या दीप रखा, उसकी सैलरी तेईस हजार रुपये। ऐसे ही एक और थर्ड एम्प्लॉय जिसका नाम हमने देव रख दिया और उसकी सैलरी चौदह हजार रुपये। जैसे ही आप एंटर करेंगे तो आप देखेंगे एम्प्लॉय नेम के नीचे एम्प्लॉयज आ गए और उनकी सैलरीज आ गई। यानी ये एक एज अ स्ट्रिंग काम करा, एज अ dictionary इसने यहाँ पर डेटा को एक्सेप्ट करना शुरू किया। तो यहाँ पर dictionary को लेकर के आप इस तरीके से मैनिपुलेशन कर सकते हैं। अगला एक प्रोग्राम है count the number of times a character appears in a given string. एक दिए हुए स्ट्रिंग के अंदर कितनी बार कोई कैरेक्टर अपीयर हुआ है, अगर ये आपको काउंटिंग करनी हो तो उसके लिए आप ये प्रोग्राम रन कर सकते हैं। देखिए हम इसको यहाँ रन करते हैं, ये केवल इतनी लाइनों का प्रोग्राम है। जब आप इसको रन करेंगे पूछेगा एंटर या स्ट्रिंग, हम यहाँ पर डाल देते हैं हेलो इंडिया और एंटर करते हैं। तो उसने देखिए क्या किया, एच एक बार था तो एक बार, ई वन टाइम, एल यहाँ पर दो टाइम था तो उसने बाकी को रिमूव कर दिया, सिंगल बार एल लिखा और उसकी अकरेंस बता दी। इसी तरीके से ओ की अकरेंस बताई, ये स्पेस है, स्पेस एक बार आया, आई टू बार आया, एन कितनी बार आया, डी कितनी बार आया, ए कितनी बार आया। तो हर एक कैरेक्टर की कितनी बार उसकी अक्योरेंस है ये कैलकुलेट यहां पर इस प्रोग्राम ने की है। और अगर आपको ये समझना है कैसे काम कर रहा है तो देखिए यहां पर डिक नाम की एक empty dictionary बनाई गई for C H in S T. C H नाम का एक आपका कंट्रोल वेरिएबल जो स्ट्रिंग के अंदर रन करेगा। एस टी की वैल्यू वो वैल्यू होगी जो भी आपने स्ट्रिंग डाला है और उस स्ट्रिंग के एक एक कैरेक्टर को सी एच जो है पिक करेगा। और यहाँ पर हम फॉर लूप के अंदर चेक कर रहे हैं कि if C H in dict, तो क्या ये जो सी एच की वैल्यू है वो dictionary में ऑलरेडी अवेलेबल है? अगर है तो फिर वो क्या करेगा, डिक के अंदर जो भी वैल्यू है उससे आगे उसको आगे इंक्रीज कर देगा, इंडेक्स को आगे बढ़ा देगा। और अगर ऐसा नहीं है, देखिए यहाँ पे क्या है, if next character is already इन डिक, तो उसको स्किप करेगा, और अगर है तो उसकी अपीयरेंस को काउंट करेगा। और फिर हमने एक और फोर लगाया, फॉर की इन डिक। अब हमने dictionary के अंदर की फंक्शन लगाया और सिंपल हमने क्या किया, जो भी एलिमेंट्स थे, जो भी कीज थी, उसको सिंपली हमने यहाँ पर प्रिंट करा दिया। तो ये एक तरीका है कि जिस तरीके से एक स्ट्रिंग के अंदर कितनी कैरेक्टर की ऑकरेंस कितनी बार है वो काउंट कर सकें। ऐसे ही एक और प्रोग्राम है, प्रोग्राम है write a program to convert a number entered by the user into its corresponding number in words. जो भी आप नंबर डालें उसकी जो वर्ड्स की एक स्ट्रिंग है वो यहाँ पर प्रिंट हो जाएगी। जैसे हम इसे यहाँ से रन कराते हैं, हम यहाँ पर एक नंबर डालते हैं सेवन एट नाइन फाइव, तो अब आप देखिए यहाँ पर लिखा गया सेवन एट नाइन सिक्स फाइव। जो भी आपने टाइप किया उसी की एक एक डिजिट की स्ट्रिंग वैल्यू यहाँ पर प्रिंट हो गई। तो सिंपली किया क्या है, यहाँ पे नंबर नेम्स नाम की एक dictionary रखी जिसमें जीरो से लेकर के नाइन तक के सभी एलिमेंट्स ऐड कर लिए गए, और उसके बाद रिजल्ट नाम की एक एम्प्टी स्ट्रिंग रखी। फिर हमने एक फॉर लूप लगाया सी एच इन नम। अब नम में क्या है, जो भी आप नंबर डाल रहे हैं उसके एक एक कैरेक्टर को पिक कर रहा है सी एच नाम का वेरिएबल। हमने इस सी एच की जो भी वैल्यू थी उसको की में ट्रांसफर किया और वैल्यूज को की से मैच कराया कि भाई जो भी नंबर नेम की जो भी की वैल्यू है और वैल्यूज उसकी निकाली हमने, और रिजल्ट के अंदर हमने क्या किया, एक स्ट्रिंग डेवलप करते रहे कि भाई रिजल्ट में जो भी वैल्यू आती रहेगी और प्लस करता रहे, गैप देता रहे, प्लस वो वैल्यू प्रिंट होती रहे, तो उस की की वो वैल्यू यहाँ पर प्रिंट होती चली जाएगी। जो भी डिजिट, जो भी डिजिट्स थे वो लास्ट लेवल तक कैलकुलेट होकर के सारी की सारी स्ट्रिंग यहाँ पर इकट्ठी होती चली जाएगी एक एक की के लिए। जैसे पहले सेवन था तो सेवन की यहाँ पर वैल्यू निकालेगा वो S E V E N seven, तो सेवन ऐड हो गया। फिर प्लस कॉन्केटिनेट लगा के सेकंड वैल्यू एट, फिर नाइन, फिर सिक्स, फिर फाइव, इस तरीके से अपेंड होते होते रिजल्ट के अंदर एक पूरा स्ट्रिंग आ जाएगा और लास्ट में यहाँ पर नंबर प्रिंट हो जाएंगे और उस नंबर के लिए जो भी स्ट्रिंग में आंसर आया वो रिजल्ट नाम के वेरिएबल में प्रिंट हो जाएगा। dictionary की मैनिपुलेशन का एक दो तीन छोटे छोटे प्रोग्राम्स थे। आगे भी देखते हैं dictionary के कुछ और प्रोग्राम्स। ये भी dictionary की मैनिपुलेशंस के ही प्रोग्राम है। लाइक एक एस सी एल नाम की हमने एक empty dictionary बनाई, यहाँ से कंसोल क्लियर कर लेते हैं। आई की वैल्यू वन रखते हैं, फ्लैग वैल्यू जीरो रखते हैं। तो ये फ्लैग क्या है, आई क्या है, ये सभी एक वेरिएबल है। एस सी एल एक dictionary टाइप का वेरिएबल है, आई एक इंटीजर है जिसमें वन हमने इनिशियलाइज किया है, फ्लैग एक सिंगल वेरिएबल है इंटीजर टाइप का जिसमें अभी जीरो हमने पुट किया है।
और हमने यहाँ पर कहा एंटर नंबर ऑफ एंट्रीज, कितनी एंट्रीज आपको डालनी है, और आप एक स्टूडेंट का एडमिशन नंबर, उस स्टूडेंट का नाम, उसकी क्लास और सेक्शन और उसकी परसेंटेज आप यहाँ पर सेट करते हैं और उसके बाद उसको सेव कर लेते हैं। तो इस तरीके से ये भी dictionary के अंदर एलिमेंट्स रन टाइम पर ऐड करने का एक छोटा सा फॉर्मूला है, फंक्शन है। और बाद में उन सभी वैल्यूज को एज इट इज प्रिंट करा देना, ये इस प्रोग्राम का मेन काम है। ऐसे ही आगे देखते हैं, एक और प्रोग्राम है, write a program to find the highest two values in a dictionary. किसी dictionary में दो हाईएस्ट वैल्यू क्या हो सकती हैं, जैसे यहाँ नंबर्स नाम की dictionary है जिसमें 31 में ट्रिपल वन, डबल टू में ट्रिपल टू, फोर थ्री में ट्रिपल थ्री और 14 में ट्रिपल फोर और 25 में ट्रिपल फाइव। तो जब आप इस प्रोग्राम को रन कराते हैं तो यहाँ पर आउटपुट देखिए क्या आता है, हाईएस्ट टू वैल्यूज ट्रिपल फाइव ट्रिपल फोर। तो ये दो वैल्यू हाईएस्ट में क्यों आ रही है और ये दो हाईएस्ट उसने किस तरीके से कैलकुलेट किया, तो कैलकुलेट करने के लिए सिंपल सा तरीका है, S equals to sorted numbers dot values. जितनी भी नंबर्स की वैल्यूज थी उनको सॉर्ट ऑर्डर में लगाया और dictionary को एज इट इज प्रिंट कराया और हाईएस्ट टू वैल्यू के लिए एस की माइनस वन इंडेक्सिंग और माइनस टू इंडेक्सिंग पर जो भी वैल्यूज थी उनको यहाँ पर सिंपल प्रिंट कर दिया गया। तो ये हाईएस्ट टू वैल्यूज निकालने का सिंपल तरीका है कि आपकी dictionary शॉर्ट हो गई, शॉर्ट होने के बाद डिसेंडिंग ऑर्डर में हमने इंडेक्सिंग प्रिंट करा दी। ऐसे ही write a program to find highest two values in dictionary, ये वाला प्रोग्राम हमने रन कर लिया और एक एस टी नाम का हमने स्ट्रिंग लिया जिसमें डब्ल्यू थ्री रिसोर्स नाम का वेरिएबल एक स्ट्रिंग हमने वैल्यू डाली, डी नाम की एक empty dictionary रखी, आई जिसकी वैल्यू जीरो से इनिशियलाइज की, और यहाँ पर हमने किया क्या, हर एक जो उसका एक कैरेक्टर था उसकी अक्यूरेंस वैल्यू को हमने यहाँ पर पुट किया, डब्ल्यू को जीरो से, और यहाँ पर अगर आप देखेंगे डब्ल्यू जीरो इंडेक्स पर आता है तो डब्ल्यू के साथ में जीरो आ गया, थ्री जो है वो पहले इंडेक्स पर है तो थ्री के साथ वन आ गया, आर आपका जीरो वन टू सेकेंड इंडेक्स पर है तो वो टू आ गया। एक स्ट्रिंग की जो इंडेक्सिंग वैल्यू है उसको वैल्यू में कन्वर्ट करते हुए और स्ट्रिंग के कैरेक्टर को एज अ की यूज करते हुए एक छोटा सा प्रोग्राम ये यहाँ पर बनाया गया है जो आपके किसी भी स्ट्रिंग को एक dictionary में कन्वर्ट कर रहा है और कन्वर्ट करते वक्त उस dictionary के सिंगल कैरेक्टर को, जो स्ट्रिंग है उसके कैरेक्टर को की और उस कैरेक्टर की इंडेक्सिंग को उसकी वैल्यू में कन्वर्ट करने का काम ये फंक्शन यहाँ पर कर रहा है, प्रोग्राम कर रहा है। तो ये कुछ dictionary के मैनिपुलेशंस को लेकर के प्रोग्राम्स हैं। आपको पाइथन से रिलेटेड जो बुक्स आपके पास होंगी स्टडी मटेरियल के लिए, उसमें बहुत सारे प्रोग्राम्स आपको dictionary के मैनिपुलेशंस को लेकर के मिल जाएंगे। यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स हमने देने की कोशिश की है।
फिर भी आपको लगता है कि सर हमें और एग्जाम्पल्स की नीड है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, तो हम आपके लिए dictionary के मैनिपुलेशंस को लेकर के और प्रोग्राम्स को लेकर के वीडियोस बनाएंगे। हालांकि ये कुछ ऐसे एग्जाम्पल हैं जिनसे dictionary का जो मेन आपका बेस है वो आपको समझ में आ गया होगा कि dictionary के फंक्शंस कैसे क्रिएट होते हैं, dictionary में किस तरीके से Manipulations हो सकती है। तो आपकी कोई भी क्वेरी है हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, हम उसका ज़रूर समाधान करेंगे। Thank you very much.